देखिए ये ब्लाउज बनकर पूरा कंप्लीट हो चुका है और इसका फाइनल लुक कुछ इस तरीके से। देखिए शोल्डर ज्वाइन करने के बाद कुछ इस तरीके से आपका लुक बनकर आएगा। कॉलर बनाने के बाद मैंने आई हुक का पट्टी भी बना दिया है। कुछ इस तरीके से।
ये डिजाइन बनाना बिल्कुल आसान है, कटिंग और स्टिचिंग दोनों। मैं कोशिश करता हूँ कि जो भी आसान से आसान तरीका हो वो मैं आपको बताऊं। तो आज की वीडियो में मैं वो भी शेयर करूंगा कि इसकी स्टिचिंग कितने आसान तरीके से कर सकते हैं और कटिंग भी कितने आसान तरीके से कर सकते हैं। आज मैं जो डिज़ाइन आप लोगों को बताने जा रहा हूं, यह डिज़ाइन को आप कोट कॉलर भी कह सकते हैं या कोट कॉलर से थोड़ा सा अलग डिज़ाइन है, तो दोनों डिज़ाइन आप सेम तरीके से बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने एक मीटर अस्तर लिया है और एक मीटर से ज़्यादा हमारा रियोन फैब्रिक है जो सेम लाइनिंग का है। इस पर काफ़ी अच्छा लुक आएगा, काफ़ी अच्छा देखने में लगने वाला है, लेकिन हमारा कपड़ा जितना लगता है ब्लाउज में उतना ही लगने वाला है, ठीक है। इसका जो मेजरमेंट है वो कुछ इस तरीके से मेजरमेंट है और आपको इस मेजरमेंट से बिल्कुल भी नहीं बनाना है, आपको आपके मेजरमेंट के हिसाब से ही बनाना है। आपका टाइम वेस्ट ना हो इसके लिए मैंने बैक की पार्ट पहले ही कटिंग कर दिया है। जो मेन कटिंग है वो फ्रंट के पार्ट में कटिंग है और प्लेन कपड़ा पे मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। आप अस्तर इसमें यूज कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। मेन कपड़े को हमने साइड में रख दिया है। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि जो कॉलर वाली ब्लाउज होती है उसमें कम से कम आपको डेढ़ इंच की लूजिंग देना जरूरी है टोटल मेजरमेंट से। अगर बॉडी से नाप लिया आपने और जितना भी आपका टोटल मेजरमेंट आया उसमें डेढ़ इंच लूजिंग करना है, तो इसके हिसाब से हम यहाँ पे पाव इंच से थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा करके कटिंग किए हैं, लूजिंग दिए हैं। और दूसरा आपको यहाँ पे आधा इंच डीप करना है, ठीक है, आधा इंच डीप करना है। और नेक की चौड़ाई मैंने किस हिसाब से लिया है, तो जितना भी आपका चेस्ट होगा, चेस्ट का आपका तेरहवा भाग लेना है आधे में, जितना भी आए उतना आपको यहाँ पे रखना है, चेस्ट का तेरहवा भाग, ठीक है। अब हम इस कपड़े को अपने साइड घुमा लेते हैं, फिर हम फ्रंट की पार्ट कटिंग करेंगे। और एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, इसको कैसे मैंने कटिंग किया है, जैसे कॉलर वाली ब्लाउज में आपका बैक की पार्ट कटिंग होता है वैसा आपको सेम कटिंग करना है। इसको कटिंग करने से पहले क्या करना है, इधर पे आपको आई और हुक पट्टी के लिए या काज बटन के लिए आधा इंच की मार्जिन आपको हर हाल में इधर देना है। आधा इंच से ज़्यादा भी आप रख सकते हैं, पौना इंच के आसपास में, ठीक है। उसके बाद हम इसको रख कर देखेंगे बैक की पार्ट को ऐसा सेम कहाँ पे हमारा परफेक्ट आ रहा है, यहाँ पे हमारा परफेक्ट आ रहा है, तो यहाँ पे हम एक सीधा लाइन ड्रॉ करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे जो सीधा लाइन ड्रॉ किया है, आपको फ्रंट की पार्ट में शोल्डर डाउन नहीं करना है, सिर्फ बैक की पार्ट में शोल्डर डाउन करना है। फ्रंट के पार्ट में क्यों नहीं डाउन करना है वो बताएंगे। और यहाँ पे आपको आधा इंच जो है ऊपर लेना है, यहाँ पे आधा इंच ये वाला ऊपर ले लेना है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप लोग। बाकी सब कुछ हम सेम रखेंगे और इसको यहाँ पे ऐसा हम निशान लगा देंगे। अब यहाँ से हम ये वाला जो निशान है वो इसको हम ऐसा ले लेंगे।
ऐसा, ठीक है। और नीचे के साइड में हम आधा इंच लंबाई बढ़ाएंगे, आधा इंच से लेकर पौना इंच आप बढ़ा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। ये सभी साइज के लिए मैं बता रहा हूँ, एक सिंगल साइज के लिए नहीं है। ये सब फार्मूला सभी साइज में उतना ही रहता है। ऐसा ये हो गया। अब ये बैक की पार्ट को हम हटा देंगे, थोड़ा सा यहाँ गले के निशान लगा देंगे सेम। और फ्रंट में थोड़ा सा शोल्डर जो है हम माइनस करेंगे लगभग आधा इंच के आसपास, ठीक है। आधा इंच शोल्डर माइनस करना है तो उसके हिसाब से यहाँ का भी निशान हम आधा इंच माइनस करेंगे। अब ये वाला निशान को हम ऐसा मिला देते हैं, ऐसा, ठीक है, समझ गए। बैक की पार्ट हम साइड में रखते हैं। यहाँ से हम ब्रेस्ट का पॉइंट लेंगे। ब्रेस्ट का पॉइंट अड़तीस का साइज है तो दस इंच ही रखेंगे। ये दस इंच लगभग सब में परफेक्ट आ जाता है। और इधर से पौने चार इंच, तो ये हमारा ब्रेस्ट का पॉइंट निकल रहा है, ठीक है। यहाँ से लेंगे हम साढ़े तीन इंच, तो ये हो जाएगा। और यहाँ से हम लेंगे चार इंच। ये सभी साइज में आप इस तरीके से कर सकते हैं। यहाँ का मार्जिन थोड़ा पाव इंच या दो सूत के आगे पीछे कर सकते हैं। ये दोनों लाइन को हम ऐसा सीधा करेंगे, ऐसा। उसके बाद हम कर्व कोई भी स्केल लेंगे, जैसे हम समझ लीजिए इसको ले लेते हैं हम, ऐसा, ठीक है, समझ में आ गया। इस तरीके से हम ए शेप दे देंगे। अब यहाँ पे परफेक्ट है, इसके लिए आधा इंच की गैप हम यहाँ पे देंगे, लेकिन उससे पहले हम एक मार्जिन के निशान दे देते हैं। ये हमारा जो होगा, ये हमारा मार्जिन होगा, ये मार्जिन होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम आधा इंच की गैप देंगे, ये हमारा गैप होगा। गैप जो होगा यहाँ से हम लेंगे ऐसे, ओके, यहाँ से ऐसे गैप दे देंगे। अब यहाँ पे हम रखेंगे गैप में अढ़ाई इंच, आप दो इंच भी रख सकते हैं, जो डॉट के लिए होता है वो दो इंच अढ़ाई इंच आप ले सकते हैं, अगर दो इंच का चेस्ट का डिफरेंट है तो। अब कमर की जो मेजरमेंट है वो बत्तीस इंच है, तो उसके चौथे भाग हमें चाहिए आठ इंच, तो आठ इंच के लिए हमें साढ़े तीन इंच यहाँ लिया, तो यहाँ पे लेंगे हम साढ़े चार इंच, और डेढ़ इंच का मैंने मार्जिन दिया है फिटिंग का, तो वो डेढ़ इंच इधर दे देंगे। सॉरी, ये निशान आपको पहले नहीं लगाना है, पहले हम क्या करेंगे, इसको इसको निशान मिलाएंगे। तो इसको जो है इसको यहाँ पे मिलाना है हमें, ध्यान रखिएगा।
साढ़े पाँच इंच है, यहाँ से यहाँ पे मिलाना है हमें, यहाँ पे फुल ब्रेस्ट आ रहा है, तो इसको ऐसा लेंगे ऐसा, और इसको यहाँ लाएंगे, यानी जो भी हमारा यहाँ पे मेजरमेंट आया है साढ़े पाँच, वो साढ़े पाँच यहाँ पे आना चाहिए, ठीक, ये ओके। तो इसको ऐसा ले लेंगे, ऐसा मिलाएंगे और ये ऐसा हो गया, ठीक है, ऐसा। अब इसमें भी हम आधा इंच की मार्जिन देंगे, ऐसा, ठीक है। अब यहाँ से हम जो है कमर की मार्जिन लेंगे, तो यहाँ पे हमारा साढ़े तीन है, तो यहाँ पे साढ़े चार के जगह पे पौने पाँच, यानी थोड़ा सा लूजिंग देकर पौने पाँच इंच देंगे। ये हमारा मेन हुआ और डेढ़ इंच का मार्जिन ये हुआ मेन, ठीक है। अब यहाँ पे भी हमें सवा नौ इंच चाहिए, तो यहाँ पे हमने लिया कितना, सवा पाँच इंच। अब यहाँ पे चाहिए हमें चार इंच, तो चार इंच यहाँ पे आ गया हमारा मेन निशान और डेढ़ इंच मार्जिन दे देंगे। ये दोनों को ऐसा मिलाएंगे और ये दोनों को ऐसा मिलाएंगे, ओके। अब ये लाइन को हम यहाँ पे मिला देंगे, ठीक है। उसके बाद जो हमने यहाँ पे आधा इंच से ऊपर बढ़ाया था उसको निशान लगाना है आपको। देखिए यहाँ पे समझिएगा क्या फंडा होता है ऐसे ऐसा। अब ये वाला निशान जो आया यहाँ पे, इसको यहाँ से यहाँ हम मिलाएंगे ऐसा ऐसा, ओके। और इसको भी हम यहाँ से यहाँ थोड़ा सा मिलाएंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। कॉलर बनाने के लिए आपको यहाँ से लेना है अढ़ाई इंच, और जो निशान मैंने यहाँ अढ़ाई इंच पे दिया है वही निशान आप यहाँ पे भी अढ़ाई इंच पे दे सकते हैं। ये समझ गए, ये रहा। अब इसको हम पहले कट करते हैं, फिर आपको समझाते हैं। देखिए बैक और फ्रंट दोनों पार्ट हमारा कटिंग हो चुका है। इसी को रखकर हम मेन पल्ले को भी कटिंग कर लेंगे। और बाजू की कटिंग मैं इसमें नहीं बता रहा हूँ क्योंकि बाजू की कटिंग सभी लोग को आता है, तो टाइम वेस्ट करना ज़रूरत नहीं है। तो ये जो मैंने निशान लगाया है अढ़ाई इंच पे, इसको हम यहाँ से ऐसे कर देंगे, समझ रहे, ऐसे। उसके बाद हम इसको ऐसा कट करेंगे। देखिए इस तरीके से आपको कट कर लेना है। और ये वाले भाग को यहाँ पे जो है देखिए जितना हमारा मार्जिन जाता है इसमें उतना अंदर करके इसको ऐसा कट करेंगे, ठीक है, ऐसा इतना हमारा ये मार्जिन जाएगा। अब इसको ये ऐसा होने वाला है, देखिए ये जो है ना ये वाला भाग ये ऐसा आएगा,
ये समझ गए, इस तरीके से ये हमारा कॉलर आएगा। तो अब हम क्या करते हैं, फ्यूजिंग कैसे काटना है वो मैं बता देता हूँ आपको। अभी कॉलर बनाने के लिए आपको इस तरीके की कोई भी पेस्टिंग वाली पेपर फ्यूजिंग ले लेना है, गम वाला, और इसको ऐसा कर देंगे। उसके बाद हम एक सीधा लाइन ड्रॉ करेंगे। हमारा मेजरमेंट कॉलर का आया था ग्यारह इंच, तो उसका आधा होता है कितना, साढ़े पाँच इंच। साढ़े पाँच इंच पे हम निशान लगाएंगे, ठीक है। और इसकी चौड़ाई जो है, बैंड की चौड़ाई एक इंच है, तो उसके हिसाब से लेंगे हम एक इंच से सवा इंच, सवा इंच का ले लीजिए, तो सवा इंच चौड़ा हम इसको बैंड बनाएंगे। ये हो गया हमारा कॉलर। देखिए एक एक कॉलर हो गया जो इसमें लगा हुआ है। दूसरा बनाने के लिए आपको क्या करना है, शर्ट कॉलर जो होता है वो जैसा कोट कॉलर परफेक्ट दिखे उसके लिए आपको एक यहाँ पे दो इंच पे निशान लगाना है। समझिएगा, हम दोनों तरीका बताते हैं, आप जो तरीका हो बनाइएगा। उसके बाद यहाँ पे आधा इंच नहीं, एक इंच का गैप दीजिए और इसको ऐसा लीजिए, ठीक है। और यही निशान जो बारह इंच है वो बारह इंच हमें ले लेंगे। और उसके बाद ऐसा कोई भी सेप पट्टी ले लेना है आपको, ऐसा और ऐसा कर देना है। देखिए तो ये हमारा दोनों हो गया, दोनों जो मर्जी वो बना सकते हैं, हम दोनों कट कर लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से इसको हमें बनाना है और एक कॉलर हो गया और एक ए हो गया। तो मैं ए वाला लगाऊंगा, आप इसको भी लगा सकते हैं। ये ऐसा आएगा, देखिए यहाँ से आएगा, ये ऐसा आ जाएगा, ठीक है, ऐसा रहेगा। देखिए ये यहाँ पे ऐसा आएगा। आप इसको सीधा भी रख सकते हैं, सीधा रखेंगे तो भी चलेगा, ऐसा सीधा वाला तो डबल फोल्ड, यानी मैं बताता हूँ आपको, तीन इंच चौड़ा कटिंग करना है, तीन इंच से पौने तीन इंच रखी है, इसके बराबर मिलना चाहिए। देखिए एक ये वाला हुआ, ठीक है। ये जो है यहाँ से ऐसा आएगा और यहाँ पे आके ऐसा फोल्ड हो जाएगा, ऐसा देखिए ऐसा फोल्ड होगा, ठीक है। तो ये दोनों होता है, आपको जो बनाना है इसमें से तीनों में से कोई भी कॉलर बना सकते हैं। फिलहाल मैं जो बनाने वाला हूँ इसके साथ में बनाने वाला हूँ। तो ये हो गया। अब इसको हम क्या करेंगे, फैब्रिक पे चिपका लेंगे और दूसरा ये वाला दो पल्ला लेंगे, ठीक है, इसको ऐसा रखेंगे, देखिए ऐसा।
और यहाँ पे हमारा मार्जिन है तो मार्जिन को हम कम कर देंगे, लेकिन इधर पे थोड़ा बढ़ाना है तो इसी हिसाब से हम इसको कट कर लेंगे। ये भी चाहिए अपने को, जो मेन पल्ला में हम यहाँ पे ऐसा चिपकाएंगे ऐसा, ओके, तब जाके कॉलर जो है हमारा फिनिशिंग दिखेगा। देखिए इस कपड़े का जो पना है वो ज़्यादा है, तो इसी तरीके से मैं सभी पार्ट को सेट कर दिया हूँ अपने अपनी जगह पे। यहाँ पे हमारा एक आस्तीन निकलेगा और दूसरी जगह पे हम एक आस्तीन और अलग से निकालेंगे। तो इसी तरीके से हम इसको कट कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से रखकर आपको तीनों चीज़ को पेस्टिंग कर लेना है अच्छे तरीके से। सबसे पहले हम क्या करेंगे, फ्रंट की पार्ट बनाएंगे। फ्रंट की पार्ट बनाने के लिए ये जो है अस्तर, ये अस्तर को अस्तर के साथ में अलग ज्वाइन करेंगे और ये दोनों पल्ला को अलग ज्वाइन करेंगे, जैसा हम ज्वाइन करते हैं वैसा। कैसा ज्वाइन करना है मैं अस्तर पे या मेन पल्ले पे ज्वाइन करके दिखाता हूँ आपको। देखिए ये लेना है और ये ऐसा और ये ऐसा, ऐसा रखकर इसको अलग-अलग हम ज्वाइन कर लेंगे दोनों पार्ट को। देखिए मैंने दोनों पल्ला को अलग-अलग ज्वाइन कर दिया है और इस तरीके से आपको दिखेगा, ये पल्ला अलग है और ये पल्ला अलग है। अब हम क्या करने वाले हैं, इस तरीके से आपको पैड यानी कप से उसको लगा देना है। लगाने के बाद ऐसा इसको साइड में रखेंगे और बैक की पल्ला लेंगे, जो भी बैक का हमारा पल्ला होगा उसको ऐसा रखेंगे, ठीक है। ये हमारा सेंटर हो गया। अब सेंटर के साथ इसको रखकर ऐसा मिलाएंगे कि हम देखिए इस तरीके से सेट कर लेना है आपको, ठीक है। कहाँ से सेट करना है, शोल्डर देखना है। शोल्डर मेन जो है आपका इसमें शोल्डर है, वो शोल्डर मिला लेना है। शोल्डर मिलाने के बाद आपको क्या करना है, जो जो भी चीज़ यहाँ पे एक्स्ट्रा हो रहा है, जैसे कि ये हमारा यहाँ पे एक्स्ट्रा हो रहा है तो इसको हम कट कर देंगे। उसके बाद आर्म होल में इसको जो है ये डीप, ये डीप जो करना है हमें वो डीप कर देंगे हम। देखिए ऐसा करके आधा इंच का ऐसा। फिर उसके बाद आपको सेंटर में थोड़ा सा पार्ट जो है ऐसा कट करके निकालना है, ऐसा। देखिए मैं बताता हूँ आपको, तब जाकर ये परफेक्ट आएगा। ये वाला जो एक्स्ट्रा हुआ है उसको भी हम कट करेंगे और ये जो है इसको भी हम कट करेंगे। इसी तरीके से हम इस साइड की अस्तर की पल्ला कट कर देंगे और उसके बाद मेन पल्ला अस्तर की पल्ला रखकर कट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि ब्लाउज की फिनिशिंग काफ़ी अच्छा बनेगा और परफेक्ट भी हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा बहुत उन्नीस बीस भी रहेगा वो भी परफेक्ट हो जाएगा। देखिए इस तरीके से मैंने सभी को परफेक्ट मिला दिया है। अब क्या करेंगे हम, नीचे की पार्ट जो है हमें तुरपाई नहीं करना है, इसके लिए हम ये सिस्टम अपना रहे हैं, नहीं तो दोनों को कच्चा करके कर देते थे। ऐसा करके हम इसको सिलाई लगाएंगे और पलटी करेंगे।
ये हो गया। अब इसको हम इस साइड घुमाएंगे ऐसा, और ऐसा इस पर एक सिलाई दे देंगे या तुरपाई कर देंगे, दोनों में एक काम आप कर सकते हैं। देखिए ऐसा सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ से लेकर यहाँ तक कच्चा कर देंगे, कच्चा सिलाई लगाएंगे, ठीक है। देखिए मैंने एक कच्चा सिलाई लगा दिया है और उल्टे साइड में भी हमारा इस तरीके से फिनिशिंग है और सीधे साइड में फिनिशिंग है। अब हम क्या करेंगे, इस वाले पल्ले को इसमें अटैच करेंगे। कैसे अटैच करना है वो चीज़ समझिएगा। इसको बनाने के लिए क्या करना है आपको, ये वाली साइड जो है ना, ये साइड इसको मोड़ देना है आपको। ये जो क्रॉस वाला साइड है उसको, सीधे साइड को नहीं मोड़ना है, ठीक है। देखिए इस तरीके से मोड़ लेना है। मोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, इसको लेंगे, ये वाला पल्ला जो होता है हमारा मेन वो, और यहाँ तक हमारा कट है, देखिए यहाँ तक, यानी यहाँ से हमें घुमाना है इसको। तो इसको रख कर ऐसा चेक करेंगे कि हमारा ये कहाँ तक आ रहा है। ये देखिए ऐसा रख कर देखना है आपको, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ तक परफेक्ट आ रहा है, तो इसमें से मार्जिन हम कट करके निकाल देंगे, यानी इतना जो है वो कट करके हटाएंगे, ठीक है। इस तरीके से ये दोनों पल्ला को कट कर लेना है और इसको भी ऐसा मार्जिन कम कर देना है, तब जाके परफेक्ट होगा। देखिए कट कर दिया मैंने। अब इसको हम यहाँ पे ऐसा रखेंगे, ठीक है, ऐसा रखना है और यहाँ से यहाँ हम सिलाई लगाएंगे। देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे ऐसे आना है, मशीन घुमा देना है, ठीक है, और इसको हम ऐसा ले लेंगे, ऐसा देखिए, और इसको ऐसा करना है, समझे, इस तरीके से, समझे। अब इसको क्या करेंगे, यहाँ पे हम ऐसा मोड़ेंगे, ऐसा ऐसा मोड़कर इस पॉइंट को ऐसा अंदर की साइड कर लेंगे। देखिए आप किसी भी चीज़ से इसको पॉइंट बना सकते हैं इस तरीके से, या यहाँ पे धागा डाल के भी आप बना सकते हैं। ये हमारा इस तरीके से दिखेगा, ठीक। अब यहाँ पे आप तुरपाई भी कर सकते हैं, इस जगह पे तुरपाई भी कर सकते हैं या आप सिलाई भी लगा सकते हैं। एक कॉलर लगाने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें आई और हुक की पट्टी बना लेंगे, ठीक है। देखिए कॉलर बनाने के बाद मैंने आई हुक का पट्टी भी बना दिया है, कुछ इस तरीके से दिखेगा, ये देखिए इस तरीके से है, और आपको भी इसी तरीके से बना लेना है। अब कॉलर जो है हमारा इस साइड आ जाएगा और इस साइड आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से फाइनल जब बनेगा तब आपको समझ में आएगा कि इसका लुक कैसा आ रहा है। अब हम इसमें क्या करेंगे, शोल्डर ज्वाइन करेंगे, शोल्डर भी कवर ज्वाइन करेंगे। देखिए कैसे ज्वाइन करता हूँ मैं। अब शोल्डर ज्वाइन करने के लिए क्या करना है आपको, अस्तर के पल्ला लेना है और उसके बाद मेन पल्ला लेना है। मेन पल्ला को ऐसा रखना है, ठीक है, सीधा करके, उल्टा मत रखिएगा नहीं तो ये उल्टा ज्वाइंट हो जाएगा। ऐसा रखना है, ऐसा रखकर हम ले लेंगे मेन पल्ला को, ऐसा मिला देंगे अच्छे से, और मेन पल्ला को उल्टा करेंगे ऐसा, ठीक है, और यहाँ से ऐसा मिलाकर ध्यान से समझिएगा, ऐसा ऐसा ज्वाइन करेंगे, देखिए ये हो गया। फिर दूसरे साइड को ऐसा लेंगे और इसको ऐसा बैठाएंगे और इधर पे भी ज्वाइन कर देंगे। शोल्डर ज्वाइंट हो गया। अब हम ज्वाइन करेंगे नीचे की भाग। इसको ऐसा मोड़ देना है आपको, ये पल्ले को भी ऐसा मोड़ देना है, ऐसा लेना है और यहाँ से ऐसा लेना है, फिर यहाँ से ऐसा इस पे भी सिलाई लगा देंगे हम। ये हो गया। अब क्या करेंगे, ये दोनों पल्ले को ऐसा लेंगे अंदर से, देखिएगा ध्यान से, ऐसा लेंगे अंदर से और ऐसा बाहर कर देंगे, ठीक। तो ये हमारा शोल्डर भी ज्वाइंट हो चुका है, देखिए एकदम अच्छे तरीके से। इसके बाद हम यहाँ नीचे की सिलाई लगा देंगे। देखिए शोल्डर ज्वाइन करने के बाद कुछ इस तरीके से आपका लुक बनकर आएगा। और हम क्या करेंगे, स्लीव अटैच करेंगे। उसके बाद कॉलर कैसे बनाना है और कॉलर कैसे अटैच करना है वो चीज़ हम देखेंगे, ठीक है। देखिए स्लीव्ज अटैच करने के बाद मैंने साइड का भी सिलाई लगा दिया है। अब हम कॉलर बनाएंगे और कॉलर बनाकर अटैच करेंगे, उसके बाद हम फाइनल लुक आपको दिखाएंगे। तो चलिए कॉलर कैसे बनाते हैं वो दिखाते हैं आपको। देखिए ये कपड़ा है, इससे हम पलटी करेंगे और ये हमारा मेन है, ठीक है। ये ग्यारह इंच का कॉलर है, तो ये वाला जो भाग है ना, ये वाला, इसको हम मोड़ देंगे। ये मोड़ने के बाद इसको ऐसा रखकर और हम इस पर सिलाई लगाकर इसको पलटी करेंगे। देखिए हो गया। अब हम मार्जिन छोड़कर इसको कट कर लेंगे। इसके बाद इसमें हम सेंटर का निशान लगाएंगे, ऐसा, यानी ऐसा पकड़ के कट लगा लेंगे हम। देखिए ऐसा करके सेंटर कट, ये हो गया। अभी हम किनारे की सिलाई ऊपर की नहीं लगाएंगे, पहले इसको अटैच करेंगे। मेन बॉडी लेंगे, इसको उल्टा रखेंगे, इसको हम खोल देते हैं और यहाँ से शुरू करेंगे। ध्यान समझिएगा इसको कैसे अटैच किया जाता है। ऐसे लेकर ऐसा पकड़ेंगे और ऐसा लेकर फिर अटैच करेंगे। इसका भी हम सेंटर कट लगा देंगे पहले, शोल्डर इसको दोनों के बीच में, ठीक है, नहीं तो सेंटर हमारा मिलेगा नहीं ऐसा। अब ऐसा करके हम देखेंगे कि हमारा कॉलर जो है आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए सेंटर मिल रहा है ना, तो ऐसा लेंगे और यहाँ पे आएंगे जब शोल्डर की जगह पे, तो यहाँ पे ऐसा सुई को अंदर डाल देंगे, ठीक है। फिर इसको हम ऐसा सीधा करेंगे, तब जाकर ये परफेक्ट आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। देखिए इस तरीके से, ओके। यहाँ पे आएंगे, फिर से इसको अंदर डालेंगे, फिर ऐसा घुमा देंगे ऐसा।
फिर से यहाँ पे वही काम करेंगे। अटैच करने से पहले कॉलर आपको माप कर देख लेना है, छोटा बड़ा तो नहीं हो रहा है। देखिए हो गया। अब इसको हम ऐसा सीधा करेंगे और इसको यहाँ से ऐसा पकड़कर देखिए इस तरीके से कॉलर अटैच करेंगे। ठीक है, यहाँ पे अगर नहीं बैठे तो इसको एक बार ऐसा कट भी लगा सकते हैं तो और अच्छे से बैठेगा शोल्डर। यहाँ पे ऐसा तोड़ दीजिएगा तो ज़्यादा फिनिशिंग से आएगा। ठीक है,
देखिए ये ब्लाउज बनकर पूरा कंप्लीट हो चुका है और इसका फाइनल लुक कुछ इस तरीके से दिख रहा है। आपका भी सेम कपड़े में बनेगा तो इसी तरीके से लुक आएगा, अगर यही लाइनिंग वाली कपड़ा रहा तो, या इस तरीके की कोई भी लाइनिंग वाली कपड़ा आप ले सकते हैं। वीडियो कैसा लगा और हमारा कटिंग और स्टिचिंग आइडिया कैसा लगा वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।